ओके, तो मैं बात कर रहा था उपग्रहों की बात कर रहा था। तो उपयोग के आधार पर जो उपग्रह हैं वो निम्नलिखित प्रकार के उपग्रह हैं, जैसे संचार उपग्रह, सर्वेक्षण उपग्रह, नेविगेशन उपग्रह। जैसे संचार उपग्रह, सर्वेक्षण उपग्रह, नेविगेशन उपग्रह, सैन्य उपग्रह, मौसम उपग्रह। मौसम उपग्रह। तो बेटा आपको करना क्या होगा, अगर मान लीजिए क्वेश्चन आ गया कि उपग्रह किसे कहते हैं, उपग्रह कितने प्रकार के होते हैं, उपग्रह के कार्यों का वर्णन करें। तो उपग्रह वह होता है जो किसी ग्रह के चारों तरफ दीर्घवृत्ताकार कक्षा में गति करता रहता है, घूर्णन करता रहता है, घूमता रहता है। कृत्रिम उपग्रह उसे कहते हैं जो पृथ्वी के चारों तरफ घूमते रहते हैं और पृथ्वी पृथ्वी की जानकारी, पृथ्वी पर हो रही समस्त जानकारियों की सूचना प्र, प्रदान करते हैं। और उपयोग के आधार पर जब उपग्रहों को देखा जाए तो ये निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, जैसे सूचना उपग्रह हो गया, जैसे सूचना उपग्रह सॉरी संचार उपग्रह हो गया, सर्वेक्षण उपग्रह हो गया, नेविगेशन उपग्रह हो गया, सैन्य उपग्रह, मौसम उपग्रह। तो आप इनको चाहें तो थोड़ा थोड़ा इसको इलाबोरेट करके लिख लेंगे कि संचार उपग्रह वो उपग्रह होते हैं जो हमें संचार के क्षेत्र में हमारी मदद करते हैं, संचार व्यवस्था को बेहतर बनाते हैं। संचार की ही देन है कि आज हम सब अपने जो संचार से संबंधित जितनी भी उपयोग हम लोग, जैसे मोबाइल हो गया, टेलीविज़न हो गया, रेडियो प्रसारण हो गया, जितने भी कार्यक्रम देखते हैं या किसी से बात करना हो तो ये सारी चीज़ें हम लोग जो संपन्न कर लेते हैं, या मूवीज़ देखना हो तो कहीं भी रहते हुए हम लोग मूवीज़ डाउनलोड करके देख लेते हैं। तो ये सब किसके द्वारा संभव हो रहा है? ये संचार उपग्रहों के द्वारा संभव हो रहा है। सर्वेक्षण उपग्रह, तो संसाधन जहाँ हमें प्राप्त हो रहा है उस संसाधन कहाँ है उसका सर्वेक्षण किया जाता है, उस संसाधन का प्रबंधन कैसे किया जाए उसका प्रबंधन, सर्वेक्षण और वो समस्त जानकारी हमें पृथ्वी के बारे में कि कहाँ कहाँ कौन कौन सी गतिविधियाँ हो रही हैं उनको सर्वेक्षण करने के लिए जो उपग्रह छोड़ा जाता है वो सर्वेक्षण उपग्रह हो गया। नेविगेशन उपग्रह जो हो गया, पृथ्वी पर हो रही वस्तुओं, जो वस्तु है या कोई भी विशेष जानकारी प्राप्त करनी हो तो पृथ्वी पर उस वस्तु की सटीक स्थिति, उसकी गति, उसकी दिशा इत्यादि के बारे में जानकारी हमें प्राप्त हो जाता है। साथ ही साथ ये हमें परिवहन के बारे में भी विशेष जानकारी प्रदान करते हैं। और सैन्य उपग्रह जो होता है सैन्य क्षेत्र के, सैन्य क्षेत्र में हमें मदद करता है, सैन्य क्षेत्र को सुविधा प्रदान करता है, सैन्य क्षेत्र को आतंकवादी गतिविधियों की जानकारी प्रदान करता है। तो इसके एक एक उदाहरण भी आप लिखते चलिएगा। जैसे सैन्य क्षेत्र के लिए जी सैट सेवन ए है, जी सैट सेवन ए है। जी सैट सेवन ए सैन्य उपग्रह कहलाता है। और नेविगेशन के लिए आप लिख सकते हैं, जीपीएस का नाम लिख सकते हैं, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम होता है। सर्वेक्षण के लिए जो होता है ये भारत का कार्टोसैट उपग्रह लिख सकते हैं, भारत का कार्टोसैट उपग्रह लिख सकते हैं, कार्टोसैट उपग्रह। अगर आप एग्जाम्पल लिख देंगे तो ये और भी खूबसूरत आंसर आपका हो जाएगा। संचार के लिए जी सैट नाइनटीन की चर्चा कर सकते हैं, जी सैट नाइनटीन की आप चर्चा कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने आंसर, आंसर को खूबसूरत बना लेंगे। तो उपयोग के आधार पर बेटा ये इतने प्रकार के उपग्रह होते हैं। और वजन के आधार पर अगर देखा जाए तो वजन के आधार पर उपग्रह कई प्रकार के हैं। वजन के आधार पर अगर उपग्रहों को देखा जाएगा तो वजन के आधार पर जो उपग्रह है ये कई प्रकार के उपग्रह हैं। जैसे एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट, पहला जो है एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट। अगर वजन के आधार पर देखा जाए तो ये एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट है। एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट को अति बृहद, अति बृहद उपग्रह के नाम से जाना जाता है। इसका जो वजन होगा बेटा वो तीन हजार किलोमीटर, तीन टन से यानी तीन हजार किलोग्राम से अधिक होगा। इसका जो वजन होगा वो तीन सन, तीन टन से भी अधिक होगा। ये तीन टन से अधिक का उपग्रह होता है, उसे एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट के नाम से जाना जाता है। ये सर्वाधिक वजनी उपग्रह होते हैं। ये इसमें इसको प्रक्षेपित करने के लिए इस तरह के उपग्रहों को अंतरिक्ष में ले जाने के लिए क्रायोजेनिक इंजन, क्रायोजेनिक इंजन वाला जो प्रक्षेपण यान होता है उस प्रक्षेपण यान की जरूरत पड़ती है और उस प्रक्षेपण यान की मदद से एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट को अंतरिक्ष की कक्षा में इसको स्थापित किया जाता है। भारत का सबसे वजनी जो उपग्रह है वो जी सैट इलेवन है बेटा। जो सबसे वजनी उपग्रह भारत का है वो जी सैट इलेवन है। तो वजन के आधार पर जो हमारा उपग्रह है पहला एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट कहलाता है और इसका वजन तीन टन से अधिक है। ये अत्यधिक वजनी उपग्रह हो, उपग्रह होते हैं और इसको ऊपर तक ले जाने के लिए प्रक्षेपण यान में क्रायोजेनिक इंजन की जरूरत पड़ती है। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्रायोजेनिक इंजन होता क्या है, इसमें कौन सा ईंधन भरा होता है और इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। तो ये एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट हो गया। इसके ब-, इसके बाद होता है बेटा लार्ज सैटेलाइट। दूसरा है लार्ज सैटेलाइट होता है, दूसरा लार्ज सैटेलाइट होता है। पहला तो तीन तीन टन का यानी तीन हज़ार किलोग्राम, और दूसरा लार्ज सैटेलाइट जो है, लार्ज सैटेलाइट जो होता है इसका वजन 500 किलोग्राम से 500 किलोग्राम से 3000 किलोग्राम तक इसका वजन होता है। इसके अंतर्गत P S L V, G S L V इत्यादि जो प्रक्षेपण यान होते हैं, उन प्रक्षेपण यान को की जरूरत पड़ती है। इन प्रक्षेपण यान की मदद से हम लोग उपग्रहों को अंतरिक्ष की कक्षा में स्थापित करते हैं। तो पहला जो हो गया एक्स्ट्रा लार्ज सैटेलाइट होता है, दूसरा लार्ज सैटेलाइट होता है जिसको बृहद उपग्रह बोलते हैं, तीसरा जो है मिनी सैटेलाइट होता है बेटा, तीसरा जो है, तीसरा जो है मिनी सैटेलाइट होता है, तीसरा जो है मिनी सैटेलाइट, पहला एक्स्ट्रा लार्ज, तीसरा जो है और दूसरा लार्ज, तीसरा जो है मिनी सैटेलाइट हो गया। चौथा जो होता है माइक्रो सैटेलाइट होता है, इससे भी छोटा होता है, और पांचवा जो है वो पीको सैटेलाइट होता है। ये जानकारी के लिए आपको बताया जा रहा है, आप चाहें तो आंसर राइटिंग में आप लोग एक एक लाइन इसको लिख सकते हैं। तो जो मिनी सैटेलाइट होता है इसका वजन 100 किलोग्राम से 500 किलोग्राम होता है, 100 केजी से 500 केजी इसका वजन होता है बेटा, जो मिनी सैटेलाइट होता है। मिनी सैटेलाइट का उदाहरण अगर दिया जाए तो पीएसएलवी को भी लिख सकते हैं, पीएसएलवी को लिख सकते हैं मिनी सैटेलाइट में। जो माइक्रो सैटेलाइट होता है ये 10 केजी से 100 केजी तक इसका वजन होता है। और जो पीको सैटेलाइट होता है ये ग्राम में आता है बेटा, पीको सैटेलाइट जो होता है ये ग्राम में आता है। इसका एक एग्जाम्पल आपको बता दे रहा हूं, कलाम सेट, कलाम सेट, ये कलाम सेट जो है ये चौंसठ ग्राम का सैटेलाइट है जो अंतरिक्ष में स्थापित किया गया है, जो शिक्षा के क्षेत्र को बेहतर बनाने के लिए ये उपग्रह छोड़े गए हैं। तो उपग्रह उपयोग के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं, वजन के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं और इनकी क्या उपयोगिता है, इसके बारे में आपको जानकारी दी गई है। ठीक है, अब जो होता है बेटा एक चीज और जान लीजिए, बड़ा ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। इन उपग्रहों को बेहतर संचार सुविधा प्रदान करने के लिए उपग्रहों के अंदर लगाया जाता है ट्रांसपोंडर्स। ट्रांसपोंडर्स लगाए जाते हैं। ये ट्रांसपोंडर्स जो होते हैं ये मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है के you band transponder, एक होता है बेटा एस बैंड ट्रांसपोंडर और एक होता है C band transponder. C band transponders, ये जो ट्रांसपोंडर्स होते हैं ये विभिन्न आवृत्ति की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रसारित करता है। इसका काम क्या होता है, यह विभिन्न आवृत्ति के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रसारित करता है। ये जो होता है ये विभिन्न आवृत्ति के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रसारित करता है बेटा। ये ट्रांसपोंडर्स जो होते हैं ये अलग-अलग आवृत्ति के जो होते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रसारित करता है तथा इसके माध्यम से बाह्य अंतरिक्ष और धरातल के मध्य संपर्क स्थापित होता है। इसके माध्यम से, इसके माध्यम से बाह्य अंतरिक्ष और धरातल के मध्य संपर्क स्थापित होता है, स्थापित होता है। तो ट्रांसपोंडर्स क्या होता है बेटा? ट्रांसपोंडर्स वह है जो विभिन्न आवृत्ति के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रसारित करता है, विद्युत चुंबकीय तरंगों को प्रसारित करता है और इसके माध्यम से बाह्य अंतरिक्ष और पृथ्वी के बीच में संपर्क स्थापित किया जाता है। यह सिग्नल को रिसीव करता है और सिग्नल को ट्रांसमिट भी करता है। इसका काम है यह सिग्नल को रिसीव करता है और ट्रांसमिट भी करता है। यह सिग्नल को रिसीव भी करता है और ट्रांसमिट भी करता है, यानी पृथ्वी से सिग्नल रिसीव करता है और पृथ्वी पर सूचनाओं को भेजता भी है। तो ट्रांसपोंडर्स विभिन्न आवृत्ति के विद्युत चुंबकीय तरंगों को प्रसारित करता है और यह क्या करता है, बाह्य अंतरिक्ष को पृथ्वी के साथ संपर्क स्थापित करता है। और ट्रांसपोंडर्स क्या करता है, यह सिग्नल को रिसीव करता है और सिग्नल को ट्रांसमिट करता है। तो इस आधार पर ट्रांसपोंडर्स जो होते हैं, जो उपग्रहों के अंदर लगाए गए रहते हैं, अगर ये ना रहे तो सूचनाएँ, सूचनाओं का आदान प्रदान नहीं होगा बेटा। जितने भी झारखंड पीसीएस की तैयारी करने वाले हमारे प्यारे बच्चों, प्यारे विद्यार्थियों जो तैयारी कर रहे हैं, आप ये जान लीजिए कि मुख्य परीक्षा में जब भी उपग्रह की चर्चा करेंगे तो उन उपग्रहों में ट्रांसपोंडर्स की चर्चा अवश्य कीजिएगा, क्योंकि बिना ट्रांसपोंडर्स के सूचनाओं का आदान प्रदान नहीं होगा। बड़ा ही मुख्य यंत्र होता है बेटा जो उपग्रहों में लगाया जाता है। तो ट्रांसपोंडर्स जो है ये तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है जो के you band transponders, दूसरा एस बैंड ट्रांसपोंडर्स और तीसरा सी बैंड ट्रांसपोंडर्स होता है। के you band transponders जो होता है ये 12 से 18 गीगाहर्ट्ज के परास में संचारित होता है। ये जो के you band transponders होता है बेटा, ये जो के you band transponders है, ये 12 से 18 गीगा हर्ट्ज, 12 से 18 गीगा हर्ट्ज के परास पर संचारित होता है बेटा ये। और सबसे बड़ी बात है, ट्रांस संचार को बेहतर बनाने वाला सबसे बढ़िया बैंडविड्थ है ये। ये सबसे बढ़िया बैंड प्रोवाइड करता है के you band transponder, सबसे बढ़िया संचार व्यवस्था प्रदान करता है ये। 12 से 18 गीगा हर्ट्ज का होता है। और जो हमारा एस बैंड ट्रांसपोंडर्स है वो 2 से 4 गीगा हर्ट्ज, 2 से 4 गीगा हर्ट्ज, 2 से 4 गीगा हर्ट्ज का प्रसार संच-, परास संचारित करता है। इसका रेंज 2 से 4 गीगा हर्ट्ज होता है बेटा। ये 2 से 4 गीगा हर्ट्ज होता है। मौसम संबंधी जानकारी एयरपोर्ट वगैरह पर इसको यूज किया जाता है। और सी बैंड ट्रांसपोंडर 4 से 8 गीगा हर्ट्ज होता है। ये जो सी बैंड ट्रांसपोंडर्स है ये 4 से 8 गीगा हर्ट्ज, 4 से 8 गीगा हर्ट्ज का परास संचारित करता है। और जो सी बैंड ट्रांसपोंडर्स होता है ये दूर वाणिज्यिक दूर संचार के उपयोग में और रेडियो प्रसारण वगैरह में इसका उपयोग किया जाता है। तो ये छोटी सी जो संक्षिप्त चर्चा मैंने ट्रांसपोंडर्स के बारे में किया है कि ट्रांसपोंडर्स क्या होते हैं। ट्रांसपोंडर्स विभिन्न आवृत्ति के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रसारित करते हैं। इसके माध्यम से बाह्य अंतरिक्ष और धरातल के मध्य संपर्क स्थापित होता है और यह सिग्नल को रिसीव करता है और ट्रांसमिट करता है। यह मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है, K U band transponders, C band transponders और S band transponders. K U band transponder सबसे अच्छा ट्रांसपोंडर्स होता है जो संचार व्यवस्था को बेहतर करता है। 12 से 18 गीगाहर्ट्ज इसका रेंज होता है, इसी रेंज से यह प्रसारित करता है सूचनाओं को। एस बैंड ट्रांसपोंडर 2 से 4 गीगाहर्ट्ज होता है और ये मौसम संबंधी जानकारी देने में हमारी मदद करता है। और सी बैंड ट्रांसपोंडर 4 से 8 गीगाहर्ट्ज होता है जो वाणिज्यिक दूरसंचार में प्रयोग होने वाला, आपका क्या ट्रांसपोंडर्स होता है। तो ये बेटा ये ट्रांसपोंडर्स होते हैं। इसके बाद जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा कि प्रक्षेपण यान क्या होता है और प्रक्षेपण यान कितने प्रकार के होते हैं, थोड़ा इसका भी कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। प्रक्षेपण यान क्या होता है और प्रक्षेपण यान कितने प्रकार के होते हैं। देखिए बेटा, सबसे पहले तो ये जान लीजिए जो प्रक्षेपण यान होता है यही उपग्रहों को ले जाने का कार्य करता है। प्रक्षेपण यान जो होता है यही उपग्रहों को अंतरिक्ष की कक्षा में ले जाने का कार्य करता है। प्रक्षेपण यान भारत में चार प्रकार के अभी तक, पहला एस एल वी, दूसरा जो था वो ए एस एल वी था, तीसरा जो था पी एस एल वी था और चौथा जो है जी एस एल वी। ये, ये दोनों भारत में अभी भी कार्यरत हैं, बहुत तेजी से ये कार्य कर रहे हैं। एस एल वी और ए एस एल वी को अब समाप्त किया जा चुका है। जो एस एल वी है, एस एल वी इसको सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल कहते हैं और ए एस एल वी को आगुमेंटेड सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल के नाम से जाना जाता है। जो एस एल वी है बेटा, एस एल वी इसको सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल के नाम से जाना जाता है। एस एल वी जो होता है ये सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल है, भारत का प्रथम प्रक्षेपण यान इसे कहते हैं। ये भारत का प्रथम प्रक्षेपण यान है। सबसे पहले भारत ने एस एल वी को ही निर्मित किया था। इसका सफल परीक्षण 18 जुलाई 1980 को किया गया। इसका सफल परीक्षण 18 जुलाई 1980 को किया गया। इसका जो सफलतम परीक्षण 18 जुलाई 1980 को किया गया और यह बेटा चार चरणों वाला प्रणोदक, मतलब इसमें चार चरणों वाला प्रणोदक हो, भरा होता है। चार फोर चैम्बर भरे होते हैं और फोर चारों चैम्बर में ठोस प्रणोदक भरे होते हैं, यानी कि ठोस जो ईंधन होता है वो इसमें भरा होता है बेटा। और यह जो भारत के अंतरिक्ष क्लब में यह निर्मित जब भारत ने किया, एस एल वी को निर्मित किया, तो भारत अंतरिक्ष क्लब में छठा देश बन गया। तो सबसे पहले S L V satellite launching vehicle कहते हैं। यह भारत का प्रथम प्रक्षेपण यान है। सफल परीक्षण 18 जुलाई 1980 को किया गया। चार चरणों वाला यह प्रणोदक यान है। भारत जब इसे निर्मित किया तो अंतरिक्ष क्लब में इसको निर्मित करने वाला यह छठा देश बन गया बेटा। अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान तथा चीन। अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान एंड चाइना, इतने देश थे इनके पहले जिन्होंने प्रक्षेपण यान निर्मित किया था। भारत विश्व का छठा देश था जिसने सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल को निर्मित किया। इसके बाद बेटा दूसरा जो है आगुमेंटेड सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, जिसको ए एस एल वी के नाम से जाना जाता है, ये होता है आगुमेंटेड सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल के नाम से जाना जाता है। ये एगुमेंटेड सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल है। ये पांच चरणों वाला प्रक्षेपण यान है बेटा। ये पांच चरणों वाला, पांच चरणों वाला प्रक्षेपण यान है। ये पांच चरणों वाला प्रक्षेपण यान है। याद रखिएगा, 100 से 150 किलोग्राम भार के उपग्रह को यह पृथ्वी की कक्षा से अंतरिक्ष में ले जाता, ले जा सकता है। 100 से 150 किलोग्राम वाले उपग्रह को पृथ्वी से अंतरिक्ष तक ले जा सकता है। तो ऑगमेंटेड जो होता है ये एडवांस वर्जन है सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल का, जो पांच चरणों वाला प्रक्षेपण यान है, जो 100 से 150 किलोग्राम उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा से अंतरिक्ष की कक्षा में स्थापित कर सकता है। इसमें जो पांचों चरण में ठोस ईंधन भरे होते हैं बेटा, ठोस प्रणोदक भरे होते हैं। इसमें पांचों ईंधन में ठोस प्रणोदक भरा होता है, ठोस प्रणोदक भरा होता है। और जितने भी रोहिणी श्रृंखला के उपग्रह हैं, रोहिणी श्रृंखला के उपग्रह हैं, रोहिणी सीरीज के, रोहिणी श्रृंखला के उपग्रह हैं, वो सभी के सभी इस ए एस एल वी के द्वारा लॉन्च किए गए। तो ये तो एस एल वी हो गया, ए एस एल वी हो गया। इसके बाद जो बेटा जो सबसे महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूं, P S L V, P S L V, P S L V को पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल कहा जाता है। पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का एक स्ट्रक्चर मैं आपको बनाता हूं, यह कैसा होता है इसको थोड़ा जान लें। ये चार चरणों वाला होता है। यहां स्ट्रैप ऑन लगे होते हैं।
ये रॉकेट है। एक चीज जान लीजिए, पीएसएलवी चार चरणों वाला होता है। यहां जो होता है यहीं इसके ऊपरी हिस्से में उपग्रह रखे जाते हैं। याद रखिएगा, रॉकेट के सबसे ऊपरी हिस्से में उपग्रह रखा जाता है। इसका जो पहला और तीसरा चरण है, फर्स्ट एंड थर्ड जो चरण है, फर्स्ट और थर्ड चैम्बर में ठोस प्रणोदक भरा होता है। कौन सा ठोस प्रणोदक? उसका नाम है H T P B, hydroxy terminated polybutadiene और ammonium perchlorate. Hydroxy terminated polybutadiene और अमोनियम परक्लोरेट भरा होता है। दूसरे और चौथे, सेकेंड एंड फोर्थ, दूसरे और चौथे चरण में अनसिमेट्रिकल डाई मिथाइल हाइड्रेजिन और नाइट्रोजन टेट्राऑक्साइड, ये जो होता है ये लिक्विड प्रोपेलेंट्स होता है बेटा, लिक्विड प्रोपेलेंट्स होते हैं, द्रव प्रणोदक होते हैं और इसमें ठोस प्रणोदक भरा होता है। तो ये हमारा पीएसएलवी है और आजकल पीएसएलवी जो बहुत तेजी से कार्य कर रहा है, ये प्रथम और तृतीय चरण में ठोस प्रणोदक और दूसरे और चौथे चरण में अनसिमेट्रिकल डाईमिथाइल हाइड्रोजन और नाइट्रोजन टेट्राऑक्साइड भरा होता है। यही पीएसएलवी होता है। ये बहुत सारे उपग्रहों को लेकर जाता है और अंतरिक्ष की कक्षा में स्थापित करता है। इसके बाद बेटा जीएसएलवी है। GSLV, geosynchronous satellite launching vehicle. Geosynchronous satellite launching vehicle जो है जीएसएलवी, जीएसएलवी जो है ये तीन चरणों वाला प्रक्षेपण यान है। इसके प्रथम चरण में ठोस ईंधन भरा होता है, द्वितीय चरण में द्रव ईंधन और तीसरे में क्रायोजेनिक इंजन लगा होता है। तो जो द्रव और ठोस प्रणोदक होते हैं इसके बारे में बता चुका हूं। यहां जो होता है इसके उपग्रह स्थापित किए जाते हैं, यही उपग्रह जाते हैं तो इनको अंतरिक्ष की कक्षा में छोड़ा जाता है। क्रायोजेनिक इंजन का मतलब क्या होता है? क्रायोजेनिक इंजन मतलब होता है ऐसा इंजन जो अति निम्न ताप पर, अति निम्न ताप पर कार्य करता है, उसे क्रायोजेनिक इंजन कहते हैं। इसमें फ्यूल के रूप में, फ्यूल के रूप में लिक्विड हाइड्रोजन जिसे माइनस दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस पर और लिक्विड ऑक्सीजन जिसे माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है। ये क्रायोजेनिक इंजन जो होता है इस पूरे के पूरे जीएसएलवी को थ्रस्ट यानी ताकत प्रदान करता है, जिससे ये पृथ्वी से अंतरिक्ष की सबसे ऊंचाई वाली कक्षा में उपग्रहों को स्थापित करता है। तो ये जीएसएलवी इसके तीन वर्जन है बेटा। जीएसएलवी के तीन वर्जन है, GSLV mark one, GSLV mark दो, जीएसएलवी मार्क तीन। तो जो जीएसएलवी मार्क तीन है इसी को बाहुबली कहा गया और इसी के माध्यम से चंद्रयान, चंद्रयान द्वितीय को चंद्रमा की कक्षा में भेजा गया था। तो ये बताने का मतलब मकसद सिर्फ इतना है बेटा कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी क्या है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ेंगे, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अंतर्गत क्या-क्या बातें आती हैं। अब मैं आप लोगों को एक मुख्य परीक्षा का प्रश्न कराऊँगा जो आपके डायरेक्ट आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। मुख्य परीक्षा का एक प्रश्न कराऊँगा जो डायरेक्ट आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, वो है भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है। भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है, ये मैं ये प्रश्न आप लोगों को कराऊँगा, भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है। और उसके बाद फिर आज की क्लास हम अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है, भारत अंतरिक्ष कार्यक्रम बताऊँगा। देखिए, अब हम लोग अंतरिक्ष के बारे में जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी क्या होता है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में कक्षाएँ क्या होती हैं, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में जो उपग्रह लगाए जाते हैं उनका क्या अनुप्रयोग है, कितने प्रकार के उपग्रह होते हैं उपयोग के आधार पर, वजन के आधार पर, और साथ ही साथ बेटा उन उपग्रहों को ले जाने वाले प्रक्षेपण यान जो हैं S L V, A S L V, P S L V, G S L V, उनकी क्या विशेषता होती है, ये सारी बातें हम लोगों ने पढ़ रखी है, सारी बातें हम लोग जान गए। अब ये पूरा का पूरा जब पढ़, पढ़ लिए हैं तो आइए इससे संबंधित एक प्रश्न उत्तर किया जाए जो मुख्य परीक्षा में आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। जैसा कि मैं आज आपको जो टॉपिक पढ़ाया हूं उन्हीं टॉपिक से एक प्रश्न बनाया था। प्रश्न का जो एक शीर्षक है, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम। भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम अर्थात Indian space programme. Indian space programme या भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है, इसका विवरण दीजिए या इसका विस्तृत वर्णन कीजिए। अगर ऐसा प्रश्न आ जाता है तो आप कैसे करेंगे। तो देखिए, मैंने एक आंसर राइटिंग तैयार किया है और उस आंसर राइटिंग को अगर पूरे के पूरे उस आंसर को आप पढ़ेंगे तो आप खुद का अपना एक आंसर तैयार कर लीजिएगा। बड़ा ही सटीक और बहुत ही बेहतरीन मैंने आंसर एक तैयार किया है झारखंड पीसीएस की तैयार तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए। आपके सिलेबस का टॉपिक है भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम। तो भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की बात अगर हम कर रहे हैं तो इसका जो प्रारंभ है वो उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बासठ में इसका प्रारंभ माना जाता है। उन्नीस सौ बासठ में बेटा इसका प्रारंभ माना जाता है। देखिए उन्नीस सौ बासठ में परमाणु ऊर्जा विभाग था जिसने भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति, Indian National Committee for Space Research का गठन किया। अगर आपसे पूछा जाए कि जो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी, तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ बासठ में परमाणु ऊर्जा विभाग के द्वारा इनकोस्पार के रूप में हुआ था, Indian National Committee for Space Research. यहां से आप अपने उत्तर की शुरुआत करेंगे और इस इनकोस्पार का जो गठन हुआ था इसकी अध्यक्षता, भारतीय परमाणु ऊर्जा विभाग की अध्यक्षता डॉक्टर विक्रम साराभाई ने किया था। विक्रम साराभाई को भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक माना जाता है बेटा। ये भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक थे। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में फिर इनकोस्पार का नाम बदलकर इसरो रख दिया गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इनकोस्पार तथा अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी केंद्र का पुनर्गठन संयुक्त रूप से भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का निर्माण किया गया। यानी कि इनकोस्पार को उन्नीस सौ बासठ में बनाया गया विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में। फिर इनकोस्पार और अंतरिक्ष विभाग दोनों मिलकर, इनकोस्पार तथा अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी दोनों मिलकर इसरो नामक संस्था का गठन किए, जो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसका गठन किया गया था। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। अंतरिक्ष अनुसंधान को प्रोत्साहन देने, प्रोत्साहन देने तथा स्वतंत्र अस्तित्व प्रदान करने के लिए वर्ष 1972 में भारत ने भारत का एक स्वतंत्र और स्पष्ट राष्ट्रीय अंतरिक्ष कार्यक्रम बनाया गया। इसरो को अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत रखा गया। मैंने ये सारी बातें आपको बताई हैं इसरो के बारे में। उन्नीस सौ बासठ में इनकोस्पार का गठन हुआ विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में। अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और इनकोस्पार ने मिलकर 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो का गठन किया। इसरो का गठन हुआ तो राष्ट्रीय अंतरिक्ष कार्यक्रम इसरो का अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत बहुत सारे केंद्र को बनाया गया। जब इसरो का गठन हुआ बेटा उसके बाद पूर्व सोवियत संघ और भारत के मध्य 10 मई 1972, 10 मई 1972, 10 मई 1972 को एक समझौता हुआ पूर्व सोवियत संघ और भारत के बीच। इसके अंतर्गत भारत में निर्मित उपग्रहों को सोवियत संघ अपने प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित करेगा, यह बात कहा गया। सोवियत संघ के साथ इसका समझौता हुआ भारत का 1972 में, और इसके अंतर्गत समझौता यह हुआ कि ये अपने उपग्रहों को सोवियत संघ अपने प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित करेगा। तत्पश्चात भारत में वैज्ञानिक उद्देश्यों से कृत्रिम उपग्रह के निर्माण का कार्य प्रारंभ हो गया। सर्वप्रथम उन्नीस सौ बासठ में इनकोस्पार का गठन हुआ विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का गठन हो गया और उसके बाद अंतरिक्ष अनुसंधान को प्रोत्साहन देने तथा स्वतंत्र अस्तित्व प्रदान करने के लिए वर्ष 1972 में भारत का एक स्वतंत्र और स्पष्ट राष्ट्रीय अंतरिक्ष कार्यक्रम बनाया गया। इसरो को अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत रखा गया। पूर्व सोवियत संघ और भारत के मध्य 10 मई 1972 को एक समझौता हुआ। इसके अंतर्गत भारत में जो निर्मित उपग्रह होंगे वो सोवियत संघ द्वारा बनाए गए प्रक्षेपण यान के द्वारा प्रक्षेपित किए जाएंगे, ऐसी बात कही गई। और उसके पश्चात भारत ने अपने कृत्रिम उपग्रहों का निर्माण कार्य प्रारंभ कर दिया। अब इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं तो भारत जो था, पहला भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट, जिसे 19 अप्रैल 1975 को सोवियत संघ के प्रक्षेपण यान, देखिए सोवियत संघ के प्रक्षेपण यान से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया। तो अंतरिक्ष कार्यक्रम के इस क्रम में भारत ने सबसे पहला अपना भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट उन्नीस सौ, उन्नीस अप्रैल 1975 को बनाया, जिसे सोवियत संघ के प्रक्षेपण यान के द्वारा प्रक्षेपित किया गया। तो क्रम से समझिएगा, उन्नीस सौ बासठ में इनकोस्पार का गठन, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो का गठन। इसरो को बनने के बाद फिर भारत अपने कृत्रिम उपग्रह को बनाया और सोवियत संघ के साथ समझौता हुआ कि आप प्रक्षेपण यान से, अपने प्रक्षेपण यान से इसको प्रक्षेपित करेंगे। तो इसी क्रम में जब आगे बढ़ा गया तो आर्यभट्ट जो भारत का पहला प्रक्षेपण यान था, जो आर्यभट्ट पहला उपग्रह था, जिसे 19 अप्रैल 1975 को सबसे पहले सोवियत संघ के प्रक्षेपण यान से इसको प्रक्षेपित किया गया। इसके बाद बेटा क्रमिक रूप से भारत ने कई महत्वपूर्ण अंतरिक्ष अभियानों का संचालन किया।
और उस संचालन में दूर संचार के क्षेत्र में अंतरिक्ष अनुसंधान की उपयोगिता व सार्थकता सिद्ध करने के लिए वर्ष 1975-76 के दौरान 1975-76 के दौरान satellite instruction television experiment SITE नामक कार्यक्रम चलाया गया। इसके बाद क्या है, 1975-76 के दौरान साइट नामक कार्यक्रम चलाया गया और इसके अंतर्गत अमेरिकी उपग्रह, एक अमेरिका का उपग्रह था एटीएस सिक्स का उपयोग करके विकासात्मक तथा शैक्षणिक, एटीएस का उपयोग करके विकासात्मक तथा शैक्षणिक कार्यक्रमों की श्रृंखला प्रसारित की गई। देखिए कैसे कैसे चीजें आगे बढ़ रही हैं। उन्नीस सौ बासठ में इनकोस्पार, उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो, उसके बाद सोवियत संघ के साथ समझौता, सोवियत संघ का प्रक्षेपण यान लिया गया और अपने उपग्रह, कृत्रिम उपग्रह बनाया गया और कृत्रिम उपग्रह को बनाकर आर्यभट्ट के रूप में सबसे पहला उपग्रह अंतरिक्ष में स्थापित किया गया सोवियत संघ की मदद से। और उसके बाद क्या हुआ, भारत अपने कृत्य क्रमिक रूप से अपने अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आगे बढ़ रहा था, तमाम उपग्रह बना रहा था। तो दूर संचार के क्षेत्र में भी बहुत सारा इन्होंने अपना प्रोग्राम लॉन्च किया। इस दौरान satellite instruction television experiment SITE नामक कार्यक्रम 1975-76 में चलाया गया। इसके अंतर्गत अमेरिकी उपग्रह था एटीएस सिक्स का उपयोग करके विकासात्मक और शैक्षणिक कार्यक्रमों को की श्रृंखला का को ही प्रसारित किया गया। और इसी क्रम में जब हम आगे बढ़ते हैं तो 1977 में satellite telecommunication experiment, satellite telecommunication experiment, satellite telecommunication experiment project था जिसका नाम था स्टेप। 1977 में इस नाम से दो वर्षीय कार्यक्रम चलाया गया, ठीक है। और फिर उसके बाद वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम अपनी उपलब्धियों तथा मिशनों के माध्यम से आत्मनिर्भर और सफलता का पर्याय बन चुका है। आज भारत के पास उच्च कोटि के कुशल कृत्रिम उपग्रह और प्रक्षेपण यान भी मौजूद है। भारत ने अपनी शुरुआत कैसे की थी, इनकोस्पार के गठन से इसरो बन, इसरो को लॉन्च किया, इसरो एक केंद्र बनाया, इसरो के माध्यम से फिर बहुत सारे कृत्रिम उपग्रह बनाए गए, सोवियत संघ की सहायता से उसको लॉन्च किया गया। विकासात्मक और शैक्षणिक कार्यक्रमों को प्रसारित करने के लिए अमेरिका के कृत्रिम उपग्रह एटीएस सिक्स की मदद ली गई। और इसी क्रम में जब हम लोग आगे बढ़े तो बहुत सारे संगठनों ने हमारा साथ दिया और साथ ही नहीं दिया। आज वर्तमान समय में भारत इन सभी उपग्रहों को तैयार करने और प्रक्षेपण यान को बनाने में आत्मनिर्भर बन गया। और आपको बता दूं कि भारत आत्मनिर्भर ही नहीं बना है, भारत ने अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है और साथ ही साथ व्यावसायिक रूप से भी अपने आप को मजबूत किया है। भारत ने दूसरे प्रक्षेपण यान से अपने उपग्रहों को भेजने की बात सोच रहा था, आज Bharat P S L V C thirty seven के द्वारा 104 सैटेलाइट एक साथ लॉन्च करके विश्व कीर्तिमान स्थापित किया। ये भारत की उपलब्धियां हैं। तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के अंतर्गत ये सारी उपलब्धियां भारत को प्राप्त हुई हैं।
इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं तो भारत के द्वारा नवंबर 2013 में मंगल ग्रह, आपको मालूम होना चाहिए कि भारत के द्वारा नवंबर 2013 में मंगलयान एक मिशन लगा चालू किया गया था, जिसने एक भारत का गौरव बढ़ाया और पहली बार में ही 5 नवंबर 2013 को इसे लॉन्च किया गया और 24 सितंबर 2014 को मंगल की कक्षा में स्थापित करके एक विश्व कीर्तिमान स्थापित हुआ। और दूसरा कीर्तिमान भारत ने 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान दो का दो मिशन के माध्यम से चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्र चंद्रयान को लॉन्च करके दूसरा कीर्तिमान स्थापित किया। भारत डे बाय डे अंतरिक्ष के क्षेत्र में बहुत आगे बढ़ रहा है। इसी क्रम में जब हम आगे बढ़ते हैं तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के, के बहुत सारे उद्देश्य हैं। आइए इन उद्देश्यों को देखते हैं। अब इस प्रश्न का जब ये एक अंश खत्म होता है तो उस कार्यक्रम जो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम जो चलाया जा रहा है इसका क्या उद्देश्य है, इसके बारे में भी हम लोगों को जानना जरूरी है। तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के निम्नलिखित उद्देश्य हैं बेटा, जैसे दूरसंचार, टेलीविजन प्रसारण, मौसम और संसाधनों के सर्वेक्षण। दूरसंचार, टेलीविजन प्रसारण, मौसम और संसाधनों के सर्वेक्षण के लिए, मौसम और संसाधनों के सर्वेक्षण तथा प्रबंधन के क्षेत्र में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का विकास किया जा रहा है। मतलब दूरसंचार के क्षेत्र में यह मदद करता है। दूसरा, टेलीविजन प्रसारण में हमारी मदद करता है, मौसम की जानकारी देता है, संसाधनों का सर्वेक्षण करता है और प्रबंधन करता है। इन क्षेत्रों में ये अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में बहुत तेजी से आगे हम लोग बढ़ रहे हैं, इन क्षेत्रों में हमारी ये मदद कर रहा है। तो अंतरिक्ष कार्यक्रम के अंतर्गत दूरसंचार, टेलीविजन प्रसारण, मौसम और संसाधनों का सर्वेक्षण एवं प्रबंधन ये आता है। इसके बाद बेटा, इसके बाद जो है, जो उद्देश्य है, दूसरा उद्देश्य है विकसित अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी पर आधारित सेवाएँ उपलब्ध करना, यानी डे बाय डे अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी को उन्नत के शिखर पर ले जाने का कार्य करना, यह भी हमारा इसका उद्देश्य है अंतरिक्ष कार्यक्रम का। इसके क्रियान्वयन के लिए उपग्रह, इसके जो क्रियान्वयन के लिए उपग्रह प्रक्षेपण यानों तथा संबद्ध भू प्रणालियों का विकास करना, मतलब इसका जब क्रियान्वयन जो संपन्न किया जाएगा अंतरिक्ष कार्यक्रम को, तो एक बेहतरीन उपग्रह बनाना जरूरी है, प्रक्षेपण यान बनाना जरूरी है और जाहिर सी बात है साथ ही साथ भू प्रणालियों का विकास भी आवश्यक है। इसके अतिरिक्त इस कार्यक्रम के माध्यम से हम लोग उद्योगों को प्रौद्योगिकी से संबंधित सलाह देने का प्रावधान है। मतलब उद्योगों को प्रौद्योगिकी से, विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित सलाह देने का मतलब उद्योगों को दिया जाए, यह भी इसके अंतर्गत प्रावधान रखा गया है। इसी क्रम में जब हम आगे बढ़ते हैं तो इस प्रकार भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम का उद्देश्य मुख्यतः क्या है, तो एक लाइन में अगर इसका उद्देश्य देखा जाए तो इसका मुख्य उद्देश्य विकासात्मक है, न कि अन्वेषणात्मक। तो अंतरिक्ष कार्यक्रम का जो मुख्य उद्देश्य है विकासात्मक, भारत को, अपने राष्ट्र को किसी भी तरीके से मजबूत बनाया जाए, यानी कि राष्ट्र के सामाजिक एवं आर्थिक विकास में सहयोग करना ही इसका मुख्य उद्देश्य है।
तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य विकासात्मक है, सामाजिक रूप से और आर्थिक रूप से मजबूत बनाना भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है बेटा। ये सारे उद्देश्यों को जब हम लिख लेंगे तो उसके बाद भारत में अंतरिक्ष आयोग और उसकी कुछ सहायक संस्थाएं हैं, वो कौन-कौन सी हैं, आइए इस पर हम लोग चर्चा करें। तो भारत के अंतरिक्ष आयोग एवं अन्य सहायक संस्थाएं भारत, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की जो अध्यक्षता करते हैं वो भारत के प्रधानमंत्री जी हैं। भारत का जो प्रधानमंत्री होता है वही इसकी अध्यक्षता करता है, या राज्य मंत्री को भी ये बात कही गई, लेकिन प्रधानमंत्री जब न रहे तब राज्य मंत्री, तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। उसके बाद कोई भी निर्णय लेने के लिए प्रधानमंत्री के बाद अंतरिक्ष आयोग होता है, अंतरिक्ष आयोग के बाद अंतरिक्ष विभाग होता है, और जो अंतरिक्ष विभाग है ये निम्नलिखित प्रकार का है, निम्नलिखित कार्यों में अपना योगदान देता है। जैसे राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन एजेंसी, अंतरिक्ष विभाग है राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन एजेंसी जो बेंगलुरु में है। दूसरा राष्ट्रीय सुदूर संवेदन एजेंसी, ये भी बहुत सारे कार्यों को संपन्न करता है अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी से संबंधित, ये हैदराबाद में है। Indian space research organisation Bengaluru में है, आपको पता ही है। भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद में है। राष्ट्रीय मध्य मंडल समताप मंडल भारी क्षोभ मंडल रडार सुविधा जो है गणकरी तिरुपति में है। तो ये अंतरिक्ष विभाग है बेटा, अलग-अलग कार्यों को अंतरिक्ष से संबंधित, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी से संबंधित अलग-अलग कार्यों को संपन्न करते हैं बेटा। राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन एजेंसी, राष्ट्रीय सुदूर संवेदन agency, Indian space research organisation, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला, राष्ट्रीय मध्य मंडल समताप मंडल भारी क्षोभ मंडल रडार सुविधा ये तिरुपति में है। ये अंतरिक्ष विभाग है बेटा। इसके बाद अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के समुचित विकास, संवर्धन व संचालन हेतु विभिन्न अंतरिक्ष केंद्र व इसरो के अंतर्गत विभिन्न इकाइयां स्थापित की गई हैं। तो कौन-कौन सी इकाइयां स्थापित की गई, इस पे हमने चर्चा पहले किया था। आइए थोड़ा सा इसके बारे में और जान लेते हैं। पहला, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में है, जिसका गठन उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। यह प्रक्षेपण यान विकास केंद्र इसरो का सबसे प्रमुख केंद्र है। S L V, A S L V, P S L V, G S L V प्रक्षेपण यानों को यहां से विकसित किया जाता है बेटा। दूसरा, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। इसको 1 अक्टूबर 1971 में इसका गठन किया गया। इसरो का ये बहुत ही प्रमुख प्रक्षेपण केंद्र है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है। इस केंद्र में भारतीय प्रक्षेपण यान के ठोस ईंधन रॉकेट के विभिन्न चरणों का पृथ्वी पर परीक्षण एवं प्रणोदक का प्रसंस्करण भी किया जाता है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपण यानों को प्रक्षेपित भी किया जाता है। इसरो उपग्रह केंद्र एक है जो इसरो के अंतर्गत बेंगलुरु में है। 11 मई 1972 को इसका गठन किया गया था।
द्रव प्रणोदन प्रणाली केंद्र, लिक्विड प्रपुल्शन सिस्टम सेंटर बोलते हैं। यह केंद्र इसरो के उपग्रह प्रक्षेपण यानों और उपग्रह के लिए द्रव ईंधन से चलने वाली चालक नियंत्रण प्रणालियों और इंजनों के डिजाइन, विकास और आपूर्ति के लिए कार्यरत है। इसका मुख्यालय तिरुवनंतपुरम में है। इसके बाद इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं तो मुख्य नियंत्रण सुविधा मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी इसरो का एक सेंटर है जो इनसैट उपग्रह, इंडियन नेशनल सैटेलाइट उपग्रहों के प्रक्षेपण के बाद की सभी गतिविधियों जैसे उपग्रह को कक्षा में स्थापित करना हो, केंद्र से उपग्रह का नियमित संपर्क स्थापित करना तथा नियंत्रण व निगरानी का कार्य कर्नाटक के स्थित हासन में मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी के हाथ में है। और मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी यानी मुख्य नियंत्रण सुविधा एक जगह और बनाया गया है भोपाल मध्य प्रदेश में, जिसे 2005 में स्थापित किया गया। तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है? भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के अंतर्गत भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत कैसे हुई? उन्नीस सौ बासठ इनकोस्पार से हुआ। उसके बाद इसकी अध्यक्षता डॉक्टर विक्रम साराभाई ने किया था, जिसे भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक कहते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो का गठन किया गया। उसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में भारत का एक स्वतंत्र और स्पष्ट राष्ट्रीय अंतरिक्ष कार्यक्रम बनाया गया। उन्नीस सौ बहत्तर में पूर्व सोवियत संघ के साथ समझौता हुआ कि तुम प्रक्षेपण यान बनाओ, मैं कृत्रिम उपग्रह बनाऊंगा जिसको तुम प्रक्षेपित करोगे। उसके बाद भारत में आर्यभट्ट उन्नीस सौ, उन्नीस अप्रैल 1975 को सोवियत संघ के प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया। उसके बाद बेटा क्रमिक रूप से भारत ने कई महत्वपूर्ण अंतरिक्ष अभियानों का संचालन किया और उसके बाद 1975-76 में साइट नामक कार्यक्रम चलाया गया और उसी समय अमेरिकी उपग्रह एटीएस सिक्स का उपयोग करके विकासात्मक तथा शैक्षणिक कार्यक्रमों की श्रृंखला प्रसारित की गई। 1977 में सैटेलाइट टेलीकम्युनिकेशन एक्सपेरिमेंट प्रोजेक्ट, जिसे स्टेप नाम दिया गया, दो वर्षीय कार्यक्रम चलाया गया। और इस तरीके से वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम अपनी उपलब्धियों तथा मिशनों को चालू करके भारत को सामाजिक और आर्थिक रूप से मजबूत बनाता रहा। और इससे निष्कर्ष निकला कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम विकासात्मक कार्यक्रम है, न कि अन्वेषणात्मक, विकासात्मक कार्यक्रम है। तो इसी के अंतर्गत भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के बहुत सारे उद्देश्य थे। दूरसंचार, टेलीविजन प्रसारण, मौसम और संसाधनों के सर्वेक्षण और प्रबंधन की जानकारी भी इसी के द्वारा प्राप्त हुई। विकसित अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी पर आधारित सेवाएं उपलब्ध कराना भी इसका उद्देश्य था और इसका उद्देश्य उपग्रहों का निर्माण, प्रक्षेपण यानों का निर्माण अच्छे तरीके से करना और उन्नत किस्म का तैयार करना इसका उद्देश्य बन गया। इसी क्रम में जब आगे बढ़ा गया तो इसरो के बहुत सारे केंद्र स्थापित किए गए। इसरो द्वारा जो केंद्र स्थापित किए गए उनमें विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र था, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र था, इसरो उपग्रह केंद्र था, द्रव प्रणोदक प्रणाली केंद्र स्थापित किया गया।
मुख्य नियंत्रण सुविधा जिसे मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी कहा जाता है, इसको स्थापित किया गया। ये सभी मिलकर इसरो की मदद करते हैं और भारतीय अंतरिक्ष अभियान को उन ऊंचाइयों तक ले जाने में भारत की मदद कर रहे हैं जिन ऊंचाइयों की जरूरत है, और इन्हीं की देन है कि भारत आज विश्व कीर्तिमान स्थापित किया है। आइए एक चार्ट के माध्यम से हम लोग इस पूरे कार्यक्रम को, पूरे कार्यक्रम को चार्ट के माध्यम से देखते हैं। पूरे कार्यक्रम को चार्ट के माध्यम से हम लोग इसको, हाँ, तो ये जो मैंने अभी बताया आपको कि भारत में भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का सांगठनिक ढांचा है जिसके मुख्य प्रधानमंत्री हैं, उसके बाद अंतरिक्ष आयोग होता है, फिर अंतरिक्ष विभाग होता है। अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन एजेंसी है जो बेंगलुरु में है, राष्ट्रीय सुदूर संवेदन एजेंसी है जो हैदराबाद में है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन है इसरो जिसको बोलते हैं जो बेंगलुरु में है, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद में है, राष्ट्रीय मध्यमंडल समताप मंडल भारी क्षोभ मंडल राडार सुविधा गंडकी तिरुपति में है। अब जो इसरो के अंतर्गत विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में मौजूद है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा में है, प्रधान नियंत्रण सुविधा हासन कर्नाटक और मध्य प्रदेश भोपाल में है, इसरो उपग्रह केंद्र बेंगलुरु में है, विकास तथा शैक्षणिक संचार यूनिट अहमदाबाद में है, अंतरिक्ष उपयोग केंद्र अहमदाबाद, द्रव प्रणोदक प्रणाली तिरुवनंतपुरम महेंद्रगिरी में है, इसरो जड़त्वीय प्रणाली यूनिट तिरुवनंतपुरम, इसरो पुरामिति अनुवर्तन आदेश जाल पीनिया, जिसको ISRO telemetry tracking and command network बोला जाता है, पीनिया बेंगलुरु में है। तो ये बेटा हमारा एक प्रश्न था जिसका उत्तर मैंने आपको दिया कि भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या है, इसका एक विस्तृत वर्णन करें। ये आपके सिलेबस का एक टॉपिक है, आप देखेंगे। और आशा करते हैं हमारे झारखंड पीसीएस की तैयारी करने वाले हमारे प्यारे बच्चों, प्यारे बेटों, प्यारे विद्यार्थियों कि आज का सेशन आप सबको बहुत अच्छा लगा होगा। जो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के अंतर्गत मैंने आपको पढ़ाया वो आप सबको समझ में आया होगा। मेरी पूरी कोशिश है कि आपको बेहतर से बेहतर नॉलेज दिया जाए ताकि झारखंड पीसीएस में मुख्य परीक्षा का आप उत्तर बेहतर ढंग से लिखें और आप एक अच्छा रैंक ले आकर झारखंड का गौरव बढ़ाएं और हम सब का गौरव बढ़ाएं, अपने माता-पिता का सम्मान बढ़ाएं। अब मैं अपनी बाड़ी को विराम देता हूं। जय जोहार, जय हिंद, जय भारत।